Hello lovely friends, welcome and welcome back to my channel Sia's world. Friends, हम अपने फेस की केयर तो कर लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी बॉडी की केयर है जो कहीं ना कहीं छूट जाती है। सो बॉडी जो होती है हमारी रफ हो जाती है, ड्राई हो जाती है और हम अपनी स्किन को exfoliate भी नहीं करते। मोस्टली क्या करते हैं, हम जब नहाने जाते हैं तो हम बस अपना सोप लगाते हैं या फिर बॉडी वॉश लगाते हैं और बाहर आ जाते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, हमारी जो बॉडी की स्किन भी होती है उसको भी कह लीजिए कि रिफ्रेश होने के लिए exfoliation की ज़रूरत होती है, जिसके लिए आपको चाहिए एक अच्छा Body Scrub. सो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ 7 डेज़ का ये coffee body scrub. Friends, 7 days जो है ये skin care, hair care and personal care products provide करते हैं। इनके products paraben free, sulphate free and chemical free हैं। साथ ही ये प्रोडक्ट्स मेड इन इंडिया हैं। सो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये Coffee Scrub. एंड फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस टाइम ना इस जार में से ना जो ऑयल है, कोकोनट ऑयल है जो कि इस स्क्रब के अंदर दिया गया है, वो कहीं कहीं से बाहर आ रहा है। तो मैंने स्क्रब को यूज़ किया है, मैंने इसे किस तरह से यूज़ किया है वो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर मुझे पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप मुझे Instagram पेज पे फॉलो कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर चल रहा है गिव अवे, अगर आप उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो गिव अवे की वीडियो का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, जिस वीडियो को ओपन करके आप उसके रूल्स फॉलो करके गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इस Coffee Body Scrub को कि इसे आपको किस तरह से यूज करना है ताकि आप भी चमकदार स्किन पा सकें, अपनी बॉडी स्किन को अच्छा बना सकें।
सो ये है 7 days coffee body scrub, जिसकी नेट क्वांटिटी 100 ग्राम है। इसकी एम आर पी 499 रुपीज़ है, लेकिन ये आपको इजीली ऑफ पे मिल जाता है। इसके अंदर जो मेन इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं वो है vitamin E, sunflower oil, sodium, shea butter, coconut oil, walnut and coffee powder. Friends, इसकी जो फ्रेगरेंस है वो काफ़ी अच्छी है, स्किन को एकदम से रिफ्रेश कर देती है because ये एक Coffee Scrub है। साथ ही इसमें दिया गया कोकोनट ऑयल जो है स्किन को नरिश एंड मॉइस्चराइज करता है और कॉफ़ी एंड कैफीन जो है स्किन को exfoliate करने के साथ साथ आपकी स्किन की टैनिंग को भी रिमूव करती है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको इसका टेक्सचर भी दिखाना चाहूँगी। इसका टेक्सचर यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी लाइट वेट है। इसमें जो वॉलनट के तो पार्टिकल्स दिए गए हैं, साथ ही इसमें जो she butter दिया गया है, कोकोनट ऑयल दिया गया है, वो सारे आपकी स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है। अगर आपकी स्किन जो है वो रफ है, ड्राई है, स्किन exfoliate नहीं होती तो फ्रेंड्स ये आपकी स्किन को स्मूथली exfoliate करेगा because ये स्किन पे बिल्कुल भी हार्श नहीं है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका ऑयल विजिबल हो रहा होगा। अब मैं यहाँ पे आपको इसे अप्लाई करके दिखाती हूँ। तो मैंने अपने आर्म को हल्का सा गीला कर लिया सबसे पहले, इसके बाद मैंने इसकी ज़रा सी क्वांटिटी ली है और अपने आर्म पे इसे इस तरह से मसाज किया है।
आपको थ्री टू फाइव मिनट्स के लिए अपनी बॉडी पे इसकी मसाज करनी है। इसके बाद इसे रिंस ऑफ कर देना है और पैड ड्राई करना है। फ्रेंड्स, इसके बाद ना आपको कोई बॉडी लोशन लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज इसमें ऑलरेडी कोकोनट ऑयल दिया गया है जो कि आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई नहीं होने देता, स्किन को नरिश करता है और आपको मिलती है एक फ्लॉलेस स्किन। आपकी जो स्किन टोन है उसे ये इम्प्रूव करता है, स्किन को डीपली हाइड्रेट करता है। सो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं हमारे गिव अवे के आज के कोड की। सो हमारे गिव अवे का आज का कोड रहेगा स्किन टोन। इस कोड को आपको मुझे Instagram पे डीएम करना है अगर आप मेरे चैनल पर चल रहे गिव अवे में पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा कि मैंने इस Coffee Scrub को किस तरह से यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे अपनी वीकली रूटीन में शामिल कर सकते हैं या फिर आप जब नहाने जाते हैं तब भी आप इसे अपनी पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं। इसकी ज़रा सी क्वांटिटी ही इनफ होती है, जैसे कि आपने इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है और अपनी वन आर्म पे लगानी है, फिर सेकेंड आर्म पे, इस तरह से इसे यूज़ करना है। और जैसे कि इसमें कोकोनट ऑयल दिया गया है तो ये जो स्क्रब है ये ना कि सिर्फ आपकी स्किन को exfoliate करेगा, साथ ही स्किन को हाइड्रेट भी करेगा। कई बार होता है ना, हम जब Body Scrub यूज़ करते हैं तो स्किन काफ़ी ज़्यादा रफ हो जाती है, लेकिन ये जो स्क्रब है जब आप इसे यूज़ करेंगे तो बॉडी बिल्कुल भी रफ नहीं होगी, स्किन बिल्कुल रफ नहीं होगी और आपकी स्किन हाइड्रेट रहेगी। इस Body Scrub को फ्रेंड्स कोई भी यूज़ कर सकता है, मैन वुमेन दोनों इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अपनी बॉडी स्किन पे कहीं पे लग रहा है कि आपके जो कहीं स्किन का जो पार्ट है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क हो गया है, टैनिंग आ गई है, तो फ्रेंड्स आप इसे वहाँ पे अप्लाई करें, जिससे कि आप देखेंगे रेगुलर यूज़ से वहाँ पे आपकी जो टैनिंग है वो रिमूव हो रही है। सो फ्रेंड्स, आप इस प्रोडक्ट को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस प्रोडक्ट को बाय करने के लिए मैं इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप इसे अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से बाय कर सकते हैं, साथ ही आप इसे वेबसाइट से भी बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो आपके लिए। आई होप मेरी वीडियो आपके लिए यूजफुल हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। सो मिलते हैं हम हमारी नई वीडियो के साथ। Thank you friends, bye bye.